Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitah सूद, so NTA UGISnet Paper 1 के final preparation के लिए Teaching Aptitude Unit का Full syllabus revision session आज मैं लेकर आई हूँ, जसमें अगले 60 minutes के अंदर हम complete इस unit को detail में पढ़ने वाले हैं जो भी important and repeated concepts हैं, उन सभी पर हमारा major focus रहेगा and मैं आपको guarantee देती हूँ कि अगर अभी भी आप लोगों की तयारी अच्छी से नहीं हुई है, तो ये video lecture series आप सभी को बहुत ही जादा मदद करने वाली है Paper 1 के final preparation के लिए Quick revision series में लेकर आई हूँ, जिसमें आपको unit wise practice MCQs and most repeated BYQs हम provide करवाते हैं, वो भी solution के साथ and students अभी तक जो भी unit आप लोगों ने अच्छे से नहीं पड़ी है, आप लोग उसको सिरफ ये MCQs के जर्ये practice कर लीजिए, आपको guaranteed as it is questions examination में देखने को मिलेंगे साथ ही याँ पर आप देख सकते हो, लगबग हर एक unit के 500 questions आपको मिलेंगे तो आपको क्या करना है, सिरफ given numbers पर WhatsApp के जरीए contact कीजिए and इस PDF को आप सभी access कर सकते हैं वो topics हैं जो कि बार-बार exam में पूछे जाते हैं, तो अगर आभी भी आप लोग एक महीने में सिरफ ये topics को अच्छे से पढ़ लेते हो, तो मैं आपको 100% surety देती हूँ कि paper 1 में easily 80 plus score किया जा सकता है, तो सबसे पहले हम देखेंगे teaching का introduction यानि की शिक्षन का परिचय तो अभी जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, ये teaching है, आप लोग मेरे video से, मेरे session से कुछ सीख रहे हो, वो learning होती है so major objective जो होता है teaching का, वो learning को effective बनाना ही होता है अब एक teacher, as a teacher, आप लोगों की ये responsibility होती है कि आप कुछ भी पढ़ा रहे हो, वो एक ऐसे level पर पढ़ाओ, एक ऐसे तरीके से पढ़ाओ कि जो भी आपके students हैं या जो भी आपके learners हैं, वो उस चीज़ को अच्छे से समझ भी जाए and actual में examination के लिए वो चीज़े important भी हो so main objective of effective teaching is learning teaching is the purpose, full direction and management of the learning process अब देखो, अब जैसे आप सभी मेरे sessions को देख रहे हो इसके पीछे आपका और मेरा एक purpose है ठीके कुछ उदेश्य है, मेरा उदेश्य ये है कि मुझे जितना भी knowledge है वो मैं आपके साथ share करू and आपका ये purpose है कि आप अपना J.R.F. achieve करो and एक proper तरीके से manage करकर अगर हम teaching learning process को पूरा करते हैं तो ही उस teaching learning process को successful माना जाता है इसके साथ ही examination में teaching related कुछ definitions भी पूछे जाती है जैसे कि example लेते हैं previous year question से ही पूछा गया था कि A.P.J. अब्दुलकलाम जो थे उन्होंने teaching के बारे में क्या कहा था उन्होंने कहा था कि teaching एक बहुत ही जादा noble profession है जो कि किसी भी student की किसी भी person के future को एक अच्छा character देता है एक अच्छी shape में लेकर आता है उनका caliber बढ़ाने में मदद करता है तो इस तरीके से आपको कुछ definitions दी हो सकती है और पूछा जा सकता है कि किन्होंने ये statement कही थी तो जब भी noble profession की बात आए जिससे कि एक person के future को हम बदल सके वो कहा था A.P.J. अब्दुलकलाम जी ने इसी के साथ अब आता है next point जिसमें कहा है teaching is a process of providing opportunities for students to produce relatively permanent change through engagement in experiences provided by the teachers ठीक है तो जो भी अपने experience से teachers उनको चीज़ें देते हैं knowledge देते हैं students कैसे उन सब चीज़ को इस्तेमाल करके अपने behavior में permanent change एक positive change ला सकते हैं इसके बाद एक जो next नया concept आया है वो है education से related so education को लेकर के कौन से philosopher ने क्या बाते कही थी ये बहुत बार exam में आता है जैसे कि स्वामी विवेका नंजी ने कहा था education as the manifestation of perfection already in man अब देखो किसी person में आप कोई person है अगर आप में कोई एक कला है आप में कोई गुण है कोई talent है अब उस talent को एक अच्छे तरीके से present कैसे किया जाए सब के सामने कैसे लाया जाए या किसी person को खुद भी नहीं पता होता कि मुझे में ये गुण है ये talent है ये सब चीजे सामने लाने में मदद करती है education तो ये manifestation होता है of perfection already in man दूसरा है Aristotle खास तौर पर अगर आप English Literature के students हो तो Aristotle की बहुत से definitions आपको पता होनी चाहिए इसमें इनोंने कहा है कि creation of a sound mind in a sound body स्वस्त शरीर में स्वस्त मस्तिश्क का निर्मान करना ही education होता है जॉन डेव्यो ने कहा था education as the power by which man is able to control his environment and fulfill his possibilities अब देखो simple से language में मैं चीजें बताती हूँ आपको आपके सामने एक educated person है और एक uneducated person है आप दोनों person को same task दे रहे हो हो सकता है जो come educated है या uneducated लोग है वो भी उस task को पूरा कर ले लेकिन उनका किसी चीज को present करने का तरीका क्या हो सकता है किसी चीज से deal करने का तरीका क्या हो सकता है यह बहुत different होता है तो इसलिए education बहुत जादा important भी है और बहुत से philosophers ने education की अलग-अलग definitions में दी हुई है Swami Vivekananda की एक और definition यह भी है कि he defines education is the manifestation यह जो मैं आपको बताया है यह बहुत बार exam में आया है कि manifestation of perfection already in man इसे के साथ अब बात करते हैं तीसरे important topic यह जिसका नाम है major philosophies and approaches in education यह topic आपको syllabus में नहीं मिलेगा लेकिन इसमें से sure questions आते ही है तो सबसे पहला है three bases of education so education के three bases होते हैं तीन चीजों पर education निर्भर करता है पहला है philosophy दूसरा है psychology psychology ठीक है और तीसरा आजाता है हमारे पास social needs social needs यह तीन चीजों पर education निर्भर होती है इसमें सबसे पहले philosophy हमें बताती है कि why अगर education में किसी चीज का आपको answer नहीं मिल रहा आपके दिमाग में question है कि हम यह क्यों पढ़ रहे है क्या इसका reason है तो education के basis में philosophy आपको इसका answer जानने में मदद करती है psychology बताती है how कि किसी problem से कैसे बाहर निकला जाए वो psychology के अंदर आता है and social needs बताती है what कि आपकी क्या needs है and कैसे उसको fulfill किया जा सकता है तो यह तीन है basis of education okay इसके बाद यहाँ पर students एक और question exam में आता है कि father of education किसको कहा गया है यह question बहुत बार exam में आया है इसका answer मुझे comment करके बताईए अगर नहीं पता है तो भी मुझे बता दीजेगा मैं आपका reply comment में ही कर दूँगी ठीक है अगला है idealism idealism को बोला जाता है अधर्शवाद अधर्शवाद हमें यह बोलता है कि जो भी God होता है कई लोग आपने देखे होंगे वो अधर्शवादी होते हैं उनका कहना होता है कि जो हमारे spiritualism वारी चीजे होती है जो हमारे भगवान के द्वारा कही गई बाते है गीता में कही गई बाते है सिरफ वही सत्ते है इसके अलावा इनसान जो कहते है वो कुछ भी सत्ते नहीं है अब कई लोग ऐसा मानते है कि समय के साथ-साथ हमें भी जीवन में परिवर्तन लाने चाहिए लेकिन idealism ये कहता है कि जो चीजे spiritual होती है जो चीजे God से related होती है उनमें कभी भी बदलाव नहीं लाए जा सकते उनमें जो लिखा है उसी को हमेशा follow किया जाना चाहिए That is called idealism इसके एक basic term है वो है mind and self तो यहाँ पर जो भी आपको ये term नजर आती है जहाँ पर भी ये term आपको नजर आती है आपने directly idealism को ही correct answer identify कर लेना है इसमें कहा है कि जो भी चीजे इस संसार में बनाई गई है भगवान के द्वारा ही बनाई गई है असली knowledge जो होता है इंसान का वो उसके mind से ही उसको मिलता है आसपास के लोगों से जो चीजे सीखी जाती है वो temporary होती है ये सब चीजे idealism में कही गई है and idealism के बारे में किस-किस ने कहा है तो इसके बारे में सबसे पहले तो Plato ने भी definitions दी थी ये एक philosopher का नाम है इसके बाद Swami Dayanand Dayanandji है Swami Vivekanandji है और Shri Aravindu है ये सब idealism ये main proponent थे इनका नाम exam में जरूर पूछे जाते है और साथ में इन सब का ये मानना था कि हमारी जो spiritual books होती है उन में जो भी चीजे कही है वो निरपेक्ष है यानि कि absolute है और बिल्कुल eternal है और unchanging है जिनको किसे भी हालत में कोई भी इनसान बदल नहीं सकता and education के साथ अगर इसको relate करने की बात की जाए तो इसमें कहा जाता है कि इसमें हमेशा moral and value education पर ही ध्यान दिया जाता था कि किस person के लिए कौन से चीज actual में important थी वो चीजें यहाँ पर सिखाई जाती थी यह जितने भी points मैं ने बताई यह previous year question से ही लेकर आई ही ठीक है इसके बाद अगला आजाता है naturalism यानि कि प्रकृतिवाद naturalism idealism का बिल्कुल opposite है यह कहता है कि nature alone represents the entire reality environment से ही हम सीखते है हमारे आसपास की जो लोग है उनी से हम सीखते है उनका जो behavior है उनका जो तरीका है वही एक इनसान follow करता है education should be according to nature of child यह भी इसमें कहा गया है कि एक person का अब कोई बच्चा है हमें पता है बच्पन से पता चल जाता है कि किस बच्चे के कितनी capabilities है सीखने की तो उनकी capabilities उनके nature उनकी interest के according ही उनको उस level पर सिखाया जाना चाहिए यह naturalism होता है pragmatism का मतलब होता है learning by doing practice pragmatism को practice से जरूर याद रख सकते हो इसका मतलब मैंने अब बताया learning by doing यह as it is question exam में ना जाने कितनी बार आया है कि जितनी जाद आप किसी चीज के practice करते हो जितना जादा उसको action में लेकर आते हो practical करते हो उतना जादा आप easily अच्छे से चीज़ों को समझ सकते हो अब जैसे अगर आप doctor बनना चाहते हो doctor छोड़ो अब आप next set exam दे रहे हो आप सभी assistant professor बनना चाहते हो ठीक है teaching field में जाना चाहते हो तो आपको जितना मर्जी knowledge हो चाहे जितने मर्जी अच्छे mark से आपने exam qualify किया है अगर आप लोग अपनी teaching skills पर focus नहीं करोगे अपने teaching को अच्छे से practice नहीं करोगे तो क्या वो successful teacher आप बन पाऊगे नहीं बन पाऊगे तो इसे लिए pragmatism बहुत जादा important होता है अगला है constructivism okay so constructivism actively construct the knowledge इसमें बोला है कि learner जो होते हैं students होते हैं वो actively किसी चीज में participate करते हैं से knowledge लेकर आते हैं अब छोटे बच्चे ही देख लो उनको हर चीज हम सिखाते नहीं है बहुत से चीज ऐसी होती है जो हमें surprise वो कर देते हैं कि यह इनको किसने सिखाया तो constructivism वो लोग follow करते हैं ठीक है अगर हम जीन पाइगेट की बात करें उनका यह कहना है कि constructivism एक बहुत important point होता है जो person खुद से किसी चीज को construct करके चीजे समझता है वो उस जिंदगी में कभी भी नहीं भूलता अब जैसे मेरी एक आदत है कि कोई अगर पढ़ा रहा हूँ मैं कभी उनसे नहीं समझ पाती बेसिक्स क्लियर कर लूँगे लेकिन याद मैं अपने रूल्स के हिसाब से करती हूँ अपने ट्रिक्स के अकॉर्डिंग करती हूँ तो वो constructivism है और ट्रिक्स हैसे होते हैं जो इनसान कभी भी नहीं भूलता अगला है humanism humanism होता है human life और उनकी goals जो होते हैं उससे related ठापर बात की जाती है अब हर एक person है सबके अलग-अलग rules है सबके अलग-अलग goals है तो वो humanism के अंदर आता है ठीक है यह पूरी तरह से निर्भर करता है self-actualization पर पूरी तरह से self-actualization पर यह निर्भर करता है इसमें जैसे cooperation, mutual tolerance, social understanding यह सारी चीज़े आती है humanism के अंदर तो यह terms जो है as it is exam में आ सकती है note जरूर कीजे and students already in topics पर detailed video भी है अगर वो भी तक आपने नहीं देखी है बस मुझे comment करके बता दीजिए ताकि मैं आपके साथ link share कर सकूँ and अगर आपको यह session पसंद आ रहे है तो भी एक पर जरूर मुझे बता दीजिएगा and next unit कौन सी चाहते हो वो भी share जरूर कीजिए अगला है rationalism यानि की तर्कवाद जो भी चीज़े हम अपनी senses से अपने experience के मदद से सीखते हैं वो rationalism के अंदर आता है existentialism इसके अंदर आ जाता है individual के existence उसकी freedom उनके जो भी choices होते हैं उन सब के बारे में अगर कहीं पर बात की गई है तो go for existentialism अगला है behaviorism so behaviorism it assumes that the learner is a passive organism who may be conditioned to learn new behavior अब देखो आपका basic behavior जो होता है किसी person का वो कोई नहीं बदल सकता लेकिन फिर भी आप अगर किसी person के साथ रोज मिलते हो पूरा पूरा दिन साथ रहते हो तो उनकी कुछ न कुछ आदतें आपके अंदर आ ही जाती है अभी आप चाहें जितने मर्जी बड़ी उमर में हो जितने मर्जी छोटी उमर में हो behaviorism सब के उपर बराबर काम करता ही है observable behavior होता है आपको साथ वाले की आदतें या आपकी आदतें साथ वाले में जाएंगी ही जाएंगी next है g-salt psychology g-salt psychology भी बहुत important है it believes that the whole is greater than some of its parts कि छोटी-छोटी चीजे जो है उनको मिला करके भी हम वो नहीं बना सकते जो एक बड़ी चीज हमें देती है एक बड़ा knowledge जो हमें देता है okay so यह 10 important philosophies थी जोकि exam में बार-बार पूछी गई है education से related कुछ terms है बहुत जादा important है June 2023 के exam में as it is आई थी so इसमें कहा था जैसे कि basic education वार्दा education system किसने introduce किया था महात्मा गांधी जी ने learning to take place in nature and from nature जैसे मैंने naturalism हमने पढ़ा है ना वही चीज है वो किसने दिया है रविंदरनाथ टेगोर ने ये statement दी है naturalism के बारे में रविंदरनाथ टेगोर ने हमें बताया है integral education श्री अरविंदो focus on spiritual aspects of Indian philosophy जो भी हमारे spiritual चीज़े है Indian philosophy के हिसाब से उन पर focus किया जाए ये कहा था Dr. Sarvapalli Radha Krishnan ने as it is आई थी statements फटा-फट इसको note कर लीजिए फटा-फट पढ़ लीजिए sure है कि एक question आएगा ही आएगा ठीके next we have basic teaching models जो कि बहुत जादा interesting section है pedagogy है सबसे पहले pedagogy model जो होता है ये एक basic और पारंपरी क्यानी की conventional model होता है ये सरफ और सरफ focus करता है art and science of teaching पर art and science of teaching पर ये focus करता है and examination में जो इसमें से question आता है वो है कि steps क्या होते है pedagogy model के यानि कि शिक्षा शास्त्र model के कितने और कौन कौनसे steps होते है so इसमें basically 5 steps होते है सबसे पहला है preparation उसके बाद है presentation पहला है preparation यानि कि किसी चीज़ को कैसे आप prepare करते हो दूसरे है कैसे किसी चीज़ को आप present करते हो उसके बाद है association यानि कि जिस जगा पर आप उस चीज़ को present कर रहे हो कैसे उसको associate करके link करके वहाँ पर represent करना है उसके बाद अगला आजाता है journalization and last आजाता है application. So, यह है 5 step pedagogy model की. ठीक है? यहाँ से exam में questions आती है. Okay, linking new material to relevant existing ideas. यह preparation होता है कि अपने पुराने knowledge को use करके नए ideas को कैसे आप लोग easily generate कर सकते हो. दूसरा आजाता है endragogy model learners are self-directed self-directed endragogy मतलब खुद से. इतने इसमें students active होते हैं कि वो खुद को समझते हैं कि कौन सी चीज हमारे लिए सही है, कौन सी चीज गलत है, कैसे किस चीज को follow किया जाए. Okay, so endragogy model में they don't receive knowledge but interpret through discovery and इसमें self- evaluation भी होते हैं, अपना मुल्यांकन खुद वो करते हैं, यहाँ पर उनको मुल्यांकन के लिए किसी teacher, किस educator या किसी की भी जरूरत नहीं है तो ऐसे जो समझदार बच्चे होते हैं, जो अपना अच्छा बुरा समझते हैं, अब यसे खुद की तयारी कैसी चल रही है, वो भी अच्छे से समझते हैं, और उस according तयारी आगे भी करते हैं, तो एंडरागोजी में हमेशा adult learning को follow किया जाता है, और इसका major point होता है कि self evaluation यह हमेशा करते हैं, नेक्स्ट है, एंडरागोजी, पेडागोजी के साथ साथ एक और मॉडल होता है, हीटागोजी, इसमें से काफ़ी कम questions आते हैं, लेकिन पढ़ लीजिए, self determination learning इसको कहा जाता है, self determination learning, ठीक है, एक term और है, previous year questions में आया था बार बार, कि पेडागोजी को और क्या बोला जाता है, पेडागोजी को engagement term के साथ relate किया जाता है, एंडागोजी को cultivation के साथ, cultivation के साथ relate किया जाता है, and हीटागोजी को realization, it goes with realization, ठीक है, तो यह तीन terms है, यह अगर आपने याद रख ली, तो काफ़ी easy हो जाएगा आप लोगों को question समझने में, पेडागोजी, engagement, एंडागोजी, cultivation, और हीटागोजी, realization, ओके, अगला मॉडल है, Robert Glazer's model of teaching, इस मॉडल का एक दूसरा नाम भी होता है, जिसको कहा जाता है, teach the teacher, teach the teacher model, और यह एक framework होता है, teaching के लिए, जो की major focus करता है, students की active participation पे, कि class में कोई भी activity हो रही है, तो यह पूरा ध्यान रखता है, कि students अच्छे से participate करें, और feedback पर भी, यहाँ पर major focus रखा जाता है, यह model, Robert Glazer के द्वारा बनाया गया था, 1970s में इसे लिए इसका नाम Robert Glazer's model रखा गया है, इसमें three main phases होते हैं, तीन steps पर यह follow करता है, पहला है preparation, दूसरा होता है presentation, और तीसरा होता है practice, exam में यह पूछा जाता है, कि Robert Glazer's model कौन से 3P process पर काम करता है, तो वो है preparation, presentation and practice, next model है summer model, samr, m-o-d-e-l, summer model, तो सबसे पहले तो samr के आपको full form पता होने चाहिए, s का मतलब होता है substitution, a का मतलब होता है augmentation, m का मतलब होता है modification, and r stands for redefinition, r stands for redefinition है, तो यह इसके full form है, this framework provides, this is basically provided for educators, जहां पर multiple integrated levels होते है, and यह चीज़ का ध्यान रखा जाता है, कि जितने भी integrated levels होते है, इन पर अच्छे से classroom में focus किया जाए, ठीक है, so exam में सिरफ इसकी full form में पहले पूछी जा सकती है, इससे जादा कुछ नहीं पूछा जाता, substitution में basically focus किया जाता है, कि यहां पर कैसे हम लोग technology का use करे, technology here acts as a direct tool substitute, with no functional change, जैसे कि Google Earth, यह सब चीज़ों का हम use करते हैं, augmentation होता है, यहां पर technology का use किया जाता है, as direct tool substitute, ठीक है, यह होता है, direct tool substitute, यहां पर भी direct tool substitute के रूप में use किया जाता है, especially for functional improvements, उसके बाद आता है modification, यहां पर technology को allow किया जाता है, for task redesign, किसे भी task को वापस change करना चाहते हैं, redesign करना चाहते हैं, तो modification use होता है, and redefinition हमें कहता है, कि इस case में, step में technology को हम permission देते हैं, for the creation of new task, and previously, in completed task को भी complete किया जाता है, new task को भी आपर create किया जाता है, okay, इसके अगला model है, Merrill's principle of instruction, so, यह जो task होता है, sorry, यह जो principle होता है, इसके अंदर पांच चीज़ें आ जाती है, ठीक है, सबसे पहला है, कि यह task centered होता है, task centered रहता है, इसके बाद, इसमें activation आता है, उसके बाद आ जाता है, demonstration, then we have application, and integration, next is, eddy model of instructional design, so, यहाँ पर eddy की full form होती है, analyze, design, develop, implement, and evaluate, तो यही इसकी full form भी है, and यही इसकी steps भी है, अगला आजाता है हमारे पास, 5E instructional model of e-learning, so, 5E model में आपको पता है, कि 5E होते हैं, ठीक है, पहला e stands for engage, डूसरा is explore, थर्ड is explain, फॉर्थ is elaborate, और फिफ्थ is evaluate, तो इन models में आपको ज़्यादा कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, यह जो full form और जितनी से information मैंने दी है, यह काफी है, अब देखो direct definitions हैं, फटा-फट से हम इसको discuss करेंगे, पहला point में कहा गया है, teaching is an interactive process, अब मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, मैं आप लोगों को homework questions भी दे रही हूँ, मालीजिए हम classroom में बैठ कर पढ़ रही है, ऐसे में मैं आपसे बात करे जाओ, बोले जाओ, लेकिन आप लोगों कुछ response ही नहीं दे रही हो, ना yes में, ना no में कोई जबाब ही नहीं दे रही हो, तो हमारी teaching learning interactive नहीं होगी, responsive नहीं होगी, so teaching को, यानि कि शिक्षन को अच्छा बनाने के लिए, यह बहुत साथा सरूरी है, कि teaching learning process जो है, वो interactive होना चाहिए, दूसरा है, it is a process of development and learning, अब ऐसे में क्या हो रहा है, मैं आप लोगों को कुछ पढ़ा रही हूँ, teaching चल रही है, आप लोगों की development भी हो रही है, कुछ नया भी सीख रहे हो और learn भी कर रहे हो, next point is, teaching causes a change in behavior, अब आपको कुछ पढ़ा रही हूँ, ऐसा नहीं है, कि आप एकदम से ही एक class के बाद ही behavior change हो जाएगा, लेकिन अगर अच्छे teaching आपके साथ हो रही है, आप एक अच्छे learner हो, अच्छे से चीज़ों का समझ रही हो, तो आपके behavior में change होना भी निश्चित है, एक positive change की हाँ पर बात हो रही है, teaching एक कला है, साथ ही एक विज्ञान भी है, अब किसी person को knowledge बहुत जादा है, लेकिन वो अपनी बात present नहीं कर पा रहा, वो अपना knowledge बच्चों के साथ share करके, उनको चीज़े नहीं समझा पा रहे, तो इसका मतलब है कि वो teaching best नहीं है, क्योंकि उनके पास teaching का art नहीं है, और sciences में ये कहता है कि, किस level के students को आप क्या पढ़ा रहे हो, वो बहुत जादा important है, अगर छोटे बच्चों को मैं इतनी fast, इतनी जादा जल्दी-जल्दी कुछ चीज़े पढ़ाऊं, तो वो समझ पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे, ठीक है, एंड आप लोगों को इतने बड़े जो यूजर सेनेट और सैट एक्जाम की तयारी कर रहे students है, आप लोगों को अगर मैं बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह एक एक चीज़ बोर्ड पे लिखकर पढ़ाऊं, तो वो भी एक गलत तरीका हो जाएगा पढ़ाने का, तो इसलिए teaching को art और science कहा गया है, face-to-face encounter है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि online classes चल रही है, तो यह वाला point सब जगा भी applicable नहीं होता, teaching is observable, measurable and modifiable, skilled occupation, किसी person के पास teaching का skill होना बहुत जरूरी है, कैसे बात present करनी है, कही लोगों को shock भी होता है, knowledge भी होता है, teaching skills भी होती है, लेकिन और भी बहुत से चीज़ें हो जाती है, skilled occupation यानि कि और भी चीज़ें हो जाते कि वो अपनी बात present नहीं कर पाते, तो इसलिए एक skilled person ही एक teacher बन सकते है, teaching is both a conscious and an unconscious process, memory level से reflective level पर काम करता है, यह हम अभी आगे discuss करेंगे detail में, teaching के साथ साथ कुछ चीज़ें और होती है, training, conditioning, instruction and indoctrination, यह topic में से पहले questions आते थे, अभी नहीं आते तो इसको आप लूट कर सकते हो, so level होते हैं teaching के तीन, ठीक है, स्मृति स्तर का शिक्षन जिसको memory level of teaching बोला जाता है, दूसरा है बोध स्तर का शिक्षन जिसको की understanding level of teaching कहा जाता है, और अगला है चिंतन, जिसको की reflective level of teaching कहा जाता है, so यह तीन levels बहुत important होते हैं, अब देखो, इस table को याद रख लो, सारे questions easily solve हो जाएंगे, so memory level, सबसे lowest level होता है, सबसे छोटा level होता है, जिससे छोटे बच्चों को rote learning करवाई जाती है, यह हवर्ट के द्वारा प्रेजेंट किया गया था, rote learning होती है, बच्चे को हम बोलेंगे, एफ और एपल, तो वो रट्टा मारकर एफ और एपल याद रख रख लिए, उनको शायद पता भी नहीं होगा, कि एपल होता क्या है, क्या उसका use है, तो वो thoughtless होती है, oral और written test इसमें लिए जाते हैं, lower classes में होते हैं, teacher centered होते हैं, जो teacher पढ़ाना चाहें, जैसे teacher पढ़ाना चाहें, यूगि बच्चे को इस level पर कुछ भी पता नहीं होता है, next is understanding level of teacher, teaching, यह middle level होता है teaching का, जिसको की Morrison के द्वारा present किया गया था, यह thoughtful होता है, mastery of subjects by developing understanding, ठीक है, यहाँ पर क्या था, जैसे बच्चे को ABCD सी खाएगी, फटा-फट से, यहाँ पर बच्चों को ABCD का meaning बताया जाएगा, कि यह for apple होता है, apple एक fruit होता है, इसको खाया जाता है, तो understanding level में, memory level के knowledge को एक upper level पर ले जाकर, चीजों को detail में explain किया जाता है, इसमें बच्चे थोड़ा बहुत चीजों को सोचना समझना शुरू कर देते, लेकिन फिर भी ही teacher centered ही होता है, क्योंकि इसमें बच्चे अपने आप से कुछ नहीं सीखते, जो teacher करवाएंगे, जो teacher समझाएंगे वही रहता है, highest level होता है, reflective level, reflective level हंट के दोरह बनाया गया था, इनके main proponent हंट थे, use of knowledge and research skills to solve real life problems, अभी तक देखो, understanding level और memory level में आपने जो कुछ भी knowledge collect किया, उस knowledge को कहां पर use करना है, real life में कैसे उसको इस्तेमाल करके कुछ नया बनाना है, कुछ नया सीखना है, वो आता है reflective level के अंदर, ओकी, सो देखो students, यही चीजे हैं, जैसे आप लोगों ने बच्पन में कुछ चीजे पढ़ी है, ट्राइंग सीखी होगी, बच्पन में driving सीखी, किसी कुछ साल पहले driving सीखी होगी, emergency में कब वो चीजें कहां पर काम आ जाएं, वो हमें नहीं पता होता, तो reflective level हमें यही बोलता है, कि जो भी हमारा knowledge है, जो भी हमारे दिमाग में, हमने understanding और memory level में सीखा है, उसको real life situations में problem को solve करनी के लिए यूज किया चाहता है और यह होता है, centered, learner centered, democratic होता है, role जो कि बहुत ही जाधा active role रहता है, students का, यह देखो question है, which of the following level of teaching, ले stress on critical shifting of ideas, at the highest cognitive level, so highest cognitive level क्या होता है, reflective level होता है, तो यहाँ पर correct answer क्या है, option number 3, ऐसे questions exam में आते हैं, okay, so next model is very very important, and very very interesting, that is Bloom's taxonomy, so Bloom's taxonomy के बिना कोई भी, exam पूरा नहीं होता, ठीक है, so Bloom's taxonomy, Bloom ने कहा था, कि जो तीन levels are teaching है, इससे कुछ काम नहीं चलेगा, हमें हमारी teaching learning को, बहुत सारे domains में divide करना पड़ेगा, इसलिए Bloom ने अपने हिसाब से, अपनी taxonomy को तीन हिस्सों में वर्गी करित किया था, तीन हिस्सों में बांठा था, पहला है cognitive dimension, यहाँ पर देखो, Bloom ने सबसे पहले 2001 में cognitive domain दिया, cognitive का मतलब होता है mental abilities, किसी की भी mental power, mental abilities की अगर बात की जाए, that is always related to cognitive, so उनके हिसाब से उन्होंने, सिर्फ एक ही domain में इसको छे हिस्सों में बांठा था, पहला यह कहा था कि सबसे छोटा level remembering होता है, remembering का keyword है recall, यह मैं आपको आगे भी बिताने वाली हूँ, ठीके, ग्यान, किसी चीज़ को कोई बिच्चे सबसे पहले याद रखते, आपने मेरे साथ बैटे हो, आप मुझे देख रहे हैं कैसे पढ़ा रही है, कैसे pen tab और कैसे laptop को यूज़ कर रही है, तो आपने उन चीज़ों को याद रख लिया, उसके बाद आप उस लिवल पर, एक अपर लिवल पर उस चीज़ को अच्छे से समझने लगे, फिर समझने के बाद आपने के किया, एक दिर उस चीज़ को खुद से अपलाए किया, बिना मेरी information के, बिना मेरी help के उस चीज़ को अपलाए किया, उसके बाद आपने आनलाइज किया कि इतना smoothly काम नहीं हो रहा कहां पर आपने गलती ही, कहां पर आपने गलत किया उसके बाद आपने उसी analysis के base पे आपने आपको evaluate किया अपना मुल्यांकन किया कि जैसे मैं पढ़ा रही थी कि क्या हमने भी वैसा ही पढ़ाया जैसे वो smoothly अपना laptop अपना pen tab run कर रहे थे क्या हमने भी वैसा ही किया तो evaluating के अंदर आता है last month उन्होंने ये सभी पुराने knowledge को इस्तिमाल करके कुछ नया create किया that is called blooms taxonomy तो ये 6 phases होते हैं इसका sequence यहाद रखना exam में आपको यह ऐसे दिये होंगे आपको arrange करना होगा तो blooms का cognitive domain ये था लेकिन कुछ साल के बाद bloom को लगा कि अभी cognitive domain को revise करने की ज़रूरत है तो उन्होंने उसको revise भी कर दिया आप इसको यहाँ पर as a test पढ़ सकते हो दूसरा domain है bloom का वो है psychomotor इसमें पहला phase है imitation basic level की कैसे आप किसी को देख देख के सीखते हो फिर खुद से करने की कोशिश करते हो उसमें आप थोड़े proactive हो जाते हो फिर articulation और naturalization last में वो चीज इतने practice आप कर लेते हो कि naturally आपके अंदर आ जाती है आप उसमें इतने practice करते हो कि आपको देखो शुरू में जब आप laptop चलाना सीख रहे होंगे गाड़ी चलाना सीख रहे होंगे तो आपने तोड़ा समल समल कर का क्राम किया होगा अब आपका इतना naturally वो चीज आप में आ चुकी है कि आप cup brake लगा रहे हो automatically आप gear change कर रहे हो यह सब bloom के हिसाब से है कि teaching learning को ऐसे phases में divide किया जाता है और तीसरा है effective domain receiving phenomena पहले हम किसी चीज को receive करते हैं घ्यान को प्राप्त करते हैं फिर respond करते हैं कि यह informative है या नहीं फिर उसकी value जानते हैं उसको organize करते हैं फिर उसको internalize करते हैं यानि कि इसको अपनाते हैं यह already चीज़े detail में बहुत ही जादा detail में हमने discuss की है लिंक आपको मिल जाएगा बस comment कर दीजे कि मैं blooms taxonomy का link दे दो मैं फटा फ़र से आपके साथ सारे links share कर दूँ घंदी मेटेव students के लिए भी सेम चीज़े हैं यहाँ पर पहला level है ग्यान और यह सब देख सकते हो कुछ keywords है जैसे कि अगर हम remembering की बात करें remembering में जहां पर आपको define, identify, name, recall यह सारे keywords नजरा है मतलब की remembering, cognitive domain में remembering लेवल पर हम अभी बात कर रहे हैं अगर आपको किसी example में कहा है कि ABC नाम की किसी लड़की ने अपना जो है ID और यह सब चीज़े verify करवाई मतलब की evaluating phase की बात की जारी है तो हिंदी मीडियम भी यहाँ पर देख सकते हो बहुत important है यह chart इसको as it is note ज़रूर दीचे देखो जो मैं कहा रही थी ना blooms taxonomy की arrangement पूछी जाती है correct sequence पूछा है यह 2020 का question है ठीक है तो देखो क्या आता है सबसे पहले receive करते हम फिर respond करते हैं फिर value फिर organization फिर characterization देखो क्या है correct answer ठीक है इसका correct answer खुद से ढूल कर मुझे reply comment में चाहिए ही चाहिए students अगर आपको लग रहा है कि यह session बहुत साथा fast हो रहा है थोड़ा सा slow मुझे करना चाहिए तो भी आप मुझे comment करके एक बार जरूर बताइए आपके suggestions को जरूर follow किया जाएगा and the next unit कौन सी चाहिए वो भी बता दीजिए next है हमार पास gagnais taxonomy, gagnais एक educational cyclist थे जिन्होंने कहा कि सिर्फ तीन लेवल से काम नहीं चलेगा हम education को represent करने के लिए कम से कम nine steps को follow करना चाहिए तो वो nine steps exam में पूछे जाते है पहला है gain the attention of the learners एक अच्छा teacher बनने के लिए खास तौपर छोटे बच्चों की अगर यहां पर बात की जा रही हो एक अच्छा teacher बनने के लिए आपको सबसे पहले अपने students को students का ध्यान अपनी तरफ लाना है inform learners of the objective कि आज हम कक्षा में क्या पढ़ने वाले हैं वो उनको बताओ कल की class में हमने क्या पढ़ा था वो पहले discuss करेंगे थोड़ा सा और आगे की class में हम क्या पढ़ेंगे उस चीज़ को थोड़े से short में बताने का फूर्थ step में कहा है कि present the content अब यहां से आप अपनी class को शुरू करो learning guidance बताओ students को दीरे दीरे पढ़ाना शुरू करो देखो कि उनको basic introduction समझ आई है या नहीं उसके बाद अगले level पर जाओ performance उनको practice देखो कितनी वो चीज़ों को समझ पाए है कितना नहीं समझ पाए है उसके बाद feedback पर उनको provide करो कि कहां पर कमी रह रह रही है कहां पर वो चीज़ों को और अच्छे से समझ सकतने है उनकी performance को assess करो and enhance retention and transfer to the job ओके इस तरीके से 9 steps में इस चीज़ को gagny ने डिवाइड किया था ओके आप जिसे की हितने से हम teacher centered और learner centered method की बात कर रहे हैं जो भी students हैं अगर आप teaching aptitude पढ़ रहे हो तो teacher learner centered आपको आना ही चाहिए teacher centered वो होते हैं जिसमें teacher focus रखता है teacher क्या पढ़ाएंगे कैसे पढ़ाएंगे वो सब decide करते है learner centered में learner पर focus रखा जाता है learner कौन से तरीके से पढ़ना चाहते हैं कैसे पढ़ना चाहते हैं वो सब चीज़े आती है और यह आती है mixed strategy teacher centered basically जो बहुत बड़ी बड़े classrooms होते हैं जहां पर 100-200 बच्चे एक साथ हों वहाँ पर learner centered यूज किया जाता है intuitions वगरा या small classrooms में individual methods को यूज किया जाता है medium size में small group methods को यूज किया जाता है अब lecture method क्या होता है team teaching और TV video presentation यह सब आते है teacher center में बस इसके नाम पढ़ लीजिए याद रख लीजिए रटा नहीं मारने के table को रट लो अब group discussion आपको बता है group discussion सो लोगों में हो सकता है नहीं हो सकता group discussion में 5-6-7 लोगों की ही ज़रूरत होती है तो मतलब small group होगा seminar में भी थोड़े लोग होते है ठीक है तो ऐसे होगा lecture अब दो लोगों को आप पढ़ा रहे होगा lecture नहीं होता वह tuition की category में आ जाते है ठीक है दो लोगों को पढ़ा रहे हो वह group discussion भी नहीं हो सकता तो दिखते सी बात है कि large group method यानि की teacher center strategy ही होगी ठीक है तो इस तरीके से आप लोग इसे project दिये जाते है हर एक बच्चे को individual project दिये जाते है ना तो दिखते सी बात है कि यह learner centered ही होगा बच्चा अपने according करेगा assignment हर एक बच्चा अपनी खुद बनाता है तो इसलिए यह learner center strategy है तो अच्छे से एक point को पढ़िए वीडियो को pause करके देखिए तभी आपको चीज़े clear हो जाएंगे पुराना तरीका होता है पारम पर एक तरीका होता है शिक्षन उसको teacher center कहते है इसमें teacher active होते है लेकिन बच्चे ऐसे है कि बस बैठे है सुन रहे है पढ़ रहे है टीचर को कोई मतलम नहीं होती टीचर आते है ग्लास में बढ़ाते है और चले जाते है ना वो students को पूछें लेक्चर टीचिंग यह सब इसके अंदर आता है learner center method modern होता है इसमें students बहुत active होते है आजकल के students इतने active है कि अगर आपको उनको teacher का पढ़ाने का तरीका समझ नहीं आ रहा तो वो सामने से भी पूछ लेते है कि अपना तरीका थोड़ा सा चेंज कीजिए यह teachers पे उनको साम वैसे तो यह revision session है इसकी speed इतनी ही होनी चाहिए क्योंकि 60 minutes में आपको revision करना है exam से पहले help रहेगी तो इसलिए यह चीज़े बहुत important है learner center teaching means it means what it means learners are given an opportunity to construct knowledge and teacher is a guide in the learning process learner center में teacher उनकी help नहीं करते पूरा काम करके नहीं देते सरफ guide कर सकते हैं जैसा आप लोग अगर PhD करने जाओगे research आपको खुद करनी है सरफ आपकी जो teacher है वो आपको guide करेंगे थोड़ा थोड़ा आपको बताएंगे कि कहां पर चीजों पर ध अब भी आप लोग देख सकते एक और question है इसी की base पर यह भी previous year question है learner centered approach is not centered on teacher needs teacher की needs के हिसाब से यह होता है इसमें बहुल है not centered तो यह बिल्कुल सही है the learner centered approach revolves around collaboratively determining the subject matter बिल्कुल सही है बिल्कुल basic question है next है online educational portals जिसमें सबसे पहले आता है स्वयम तो स्वयम क्या है स्वयम मे non-governmental organization है digital program है principle of education को fulfill करने के लिए online platform है या किसी website का name है तो क्या है स्वयम देखो एक online platform है जो की students के लिए free educational programs देता है बहुत से देखो इसका tagline ही है शिक्षित भारत उन्नत भारत तो स्वयम की full form exam में पूछी जाती है जो की है study webs of active learning for young aspiring minds ठीक है तो यह है स्वयम का full form इसमें जितने भी students है वो किसे भी course के लिए बिल्कुल free में enroll हो सकते हैं best online teaching platform के लिए इसको बनाया गया है currently अगर यहां पर हम 2023 के शुरुआते दिनों की बात करें तो यहां पर नाजारे कितने लाग बच्चे enroll औरेडी हो चुके हैं आप इंडियन हो इंडिया से बाहर रहते हो कहीं में रहते हो आप इसमें enroll हो सकते हो स्वयम basically चार quadrants पर काम करता है पहला quadrant है video इसमें आपको video lectures मिल जाएंगे दूसरे इसमें आपको content मिल जाएगा e content जिसको आप बाद में चाहें तो print भी करवा सकते हो self assessment यहां पर आपको मिल जाती है यानि कोई भी test अगर आप देते हो तो आप उसके बाद उसमेंट कर सकते हो कितना score किया है किहां पर गलती हुई है और इसके बाद साथी online discussion का section भी यहां पर आपको दिया जाते है तो यह है स्वयम इसके बाद अगला topic है स्वयम प्रभा स्वयम प्रभा को 19 October 2020 में launch किया गया था यह डिश है डिश है आप लोगों के घर में होती है टीवी सब लोग देखते हैं यह total 34 channels आपको provide करवाता है direct to home channels high quality educational programs है जो कि 24-7 run करते हैं एक्जाम में यह पूचा जाता है कि कौल सा सेटलाइट स्वयम प्रभा के लिए responsible है तो GSAT 15 यानि कि geostationary satellite 15 जो है इसके लिए responsible होता है students में यह confusion रहता है कि 32 channels है यह 34 तो overall 34 channels है and students क्योंकि यह 2020 में launch किय गए है सारे portals तभी से syllabus में भी add किये गए है अगर आप लोगों को इससे related current affairs चाहिए latest data जो है स्वयम प्रभा और स्वयम से related बनाई पता तो मैं आपको बता दूगी स्वयम प्रभा की सबसे खास बात यह है कि इसमें अगर आप लोग चाहो तो morning में वो sessions देख लो, evening में देख लो, afternoon में देख लो, night में देख लो, 34 DTA channels है जिसमें वही चीज़े repeat होती रहती है IIT की जो teachers है उनी की यहाँ पर recorded sessions होते हैं जैसे आज के एक session है वो हर 4-5 गुंटे के बाद repeat होगा ताकि student अपने समय और सहूलियत की हिसाब से उसको follow कर सके Channel की नाम अब तो नहीं पूछे जाते लेकिन पहले पूछे जाते थे अगर समय है तो पढ़ सकते हो जैसे इसमे चैनल नंबर 1 है वागीज, चैनल नंबर 2 है संस्कृती, चैनल नंबर 3 है प्रबोध, ठीके किसके दोरा इसको handle किया गया है जैसे EMRC, जोदपूर, ऐसे जा Social Science, Management, Library Science, Information and इससे related जो subjects है उसको यहां पर पढ़ाया जाता है ठीक है IIT Daily को होन से channel को handle करती है तो वो है channel नंबर 12 नेप्टेल, channel नंबर 14 नेप्टेल, यहां पर देख सकते हैं engineering से related courses IIT के द्वारा बताया जाते हैं next है UGC MOOC, यह भी एक स्वयम का ही vertical है MOOC की full form है Massive Open Online Courses, यह भी आपको best free online education देता है, best free courses प्रोवाइड करवाता है जिसमें अभी तक काफी सारे students already enrolled हो चुके है अब देखो learners की कुछ विशेशताएं होती है और कुछ कमिया भी होती है जो कि examination के लिए important है learner की characteristics है, easily adjust to change, internal motivation अब देखो, मैं आप लोगों को चाहे जितना वर्जी पढ़ा लूँ चाहे slow पढ़ा लूँ चाहे, fast पढ़ा लूँ लेकिन कोई student अगर पढ़ना ही नहीं चाहते उनको ऐसा है कि मुझे एक ही teacher है, मेरे favorite मैं उनी से पढ़ना है चाहे वो teacher हफते में एक ही बार class लगा रहे हो तो ऐसे में आप एक learner नहीं हो, best learner नहीं हो क्योंकि एक learner वही होता है जो easily किसी बदलाव को accept कर सके कि अगर एक teacher आज नहीं है तो आप दूसरे से भी पढ़ सकते हो internal motivation होना जरूरी है अगर student खुद से interested नहीं है पढ़ने में तो उसको कोई भी बढ़ा नहीं सकता social cultural background होना चाहिए learning power देख लो सिरफ छोटी-छोटी से points है जादे से में कुछ भी नहीं है factors कौन-कौन से जो कि teaching को effect करते है teacher, learner और environment अब सिरफ तीन points ऐसे नहीं है teacher के end पे कौन-कौन से चीज़े ऐसी है जो कि उनके शिक्षन को प्रभाव करती है प्रभावित करती है जैसे बाल लीजे मैं एक teacher हूँ माल लो कि मुझे basic knowledge ही नहीं है मुझे यह भी नहीं पता कि यूजिस से net exam क्या है, क्या इससे बनते है क्या इसके फाइदे है, क्या इसका syllabus है तो सबसे पहला factor यह हो जाएगा हमारी teaching को effect करने में कि बच्चे मेरे पास आ गए, उनको पता है, अब मैं उनको बताई नहीं पा रही हूँ मुझे knowledge नहीं है, ना मुझे topic का knowledge है, ना मुझे subject का knowledge है, ना मुझे service का knowledge है तो यह एक ऐसा factor हो गया, एक ऐसा कारक हो गया, जो कि मेरे instruction को परभावित कर सकता है learner की point of view से यह हो सकता है, कि learner interested ही नहीं है कोई student ऐसा है, जो कि pilot बनना चाहते थे लेकिन उनके parents को shock था कि हमारा बच्चा assistant professor बने और वो जबरदस इस exam में आगे तो वो चाहिए जितनी मरसी कोशिश कर ले, वो इतने interest के साथ पढ़ ही नहीं पाएंगे easiest चीजों को पे समझ नहीं पाएंगे अब जिसे मैं अपने पूरे efforts कर रही हूँ आप बच्चों को पढ़ाने के लिए कि exam में कम time है, students को नहीं पता चल रहा, कैसे पढ़ना, कैसे पढ़ना तो मैंने सूचा चलो 60 minutes में आपको हरी चीज़ दे देते हैं तो ऐसे में students को अगर interest ही नहीं है students अगर ध्यान से मेरी class को सुनी नहीं रहा है तो उनको इस class की value, इस class की हमियत और इसके benefits पता ही नहीं चलेंगे तो यह कुछ ऐसे कारक है जो कि आपको success से रोग सकते हैं यह factors है teaching के environment में यह हो सकता है कि teacher को भी knowledge है, students में पढ़ने में interested है लेकिन आसपास का पर्यवरण है वो शांत नहीं है आसपास शोर इतना है, गाने चल रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं, कुछ हो रहा है कि पढ़ाई हो ही नहीं पाती, मेरे घर के आसपास इतना शोर है कि मैं अपने sessions record ही नहीं कर पाती तो वो environment भी एक factor होता है जिसकी वज़ा से एक teacher, learner जितने वाज़ी interested हो पढ़ाने में वो नहीं उसको successful कर पाते है उसके बाद दो टाइब के learners होते हैं, जिससे exam equations आते हैं adolescent learners, छोटे बच्चे और जिसको कि किशोर अवस्था की बच्चे बोला जाता है इनकी चार characteristics होती है, academic, social, emotional and cognitive academics होती है, जो school वगरा से related है, moving from concrete to abstract, basic से थोड़े एक level up जाते है mood swings बहुत आते हैं, छोटे बच्चे देखे नहीं, एक बात पर रो जाएंगे, एक बात पर हस जाएंगे modeling behavior होता है, socially उनका, एक level तक बच्चे ऐसे होते हैं जैसे अगर हम 5th, 6th, 7th के आसपास के बच्चों की भी बात करें, तो वो बच्चे ऐसे होते हैं कि वो चाहते हैं कि हमारी एक identity हो, हमें लोग अच्छे से पहचाने school college में, school में भी वो चाहते हैं कि हमारी कीमेज अच्छी हो, imaginary image भी वो अपनी साथ लेकर चलते हैं complexity के understanding उनमें होती है, एक age आपने बहुत बार अपने parents से भी सुना होगा कि एक age होती है, उसमें अगर आप कुछ भी सीखना चाहो तो बहुत जलवी से सीख सेपते हैं, तो वो cognitive के अंदर आता है, हिंदी मीडियम यहां पर देख सकते हो, और किशो रवस्था की मुख्यों विशिष्टाएं भी देख सकते हो, अगला है, adult learners यह बहुत समझदार होती हैं, इनको अपने अच्छे बुरे बुरा सब पता होता है, academic, emotional, social, cognitive, चार होती हैं, बड़ी चीज़ों को कैसे achieve करना है इन बच्चों को पता हوتा है, इनको यह पता है, कि एक मनत में हम UGES Gesiniate कersonate exam नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि अफ़्ी ही महीनी में तो syllabus भी पूरा नहीं होता है, इनको यह पता है कि कम से कम, 4-5 महीने, हमें syllabus पूरा करने में लगेंगें, उसके बाद जाकर paper कहीं पर qualify होगा तो academics में वो इतने strong होते हैं उनको पता है कि बड़ी चीज को अचीव करने में समय लगता है और कैसे हमें उसको control में रखना है emotional होता है sense of control and self-directed prefer a learning community आसपास अच्छे समझदार लोगों के साथ रहना पसंद करते अगर आपको लगता है कि आप जीवन में कुछ करना चाते हो और आपके आसपास कोई बिगडे हुए friends आपके बन गए तो अब दीटे तिरे उनसे बाहर निकलने लग जाओगे ठीक है apply new knowledge and skills जिससे कि वो नया कुछ भी कभी भी सीख सकते है okay so adult learners की कुछ विशिष्टाएं भी होती है जैसे कि वो leadership qualities होती है experience होता है appeal, respect, novel style जिन में रहते है next is factors affecting teaching related to यह हमने already पढ़ लिया ठीक है हमने teacher, learner support material होता है जैसे मेरे को knowledge भी है आप पढ़ना भी चाहते हो लेकिन मेरे पास laptop ही नहीं है मैं कैसे पढ़ाऊंगी मेरे पास whiteboard, blackboard ही नहीं है मैं कैसे पढ़ाऊंगी institution जहाँ पर मैं job करती हूँ जहाँ पर मैं पढ़ाती हूँ वो मुझे facilities ही नहीं दे रहे तो वो चीज़े भी प्रभाव डाल सकती है हमारी teaching learning में environment हम discuss कर चुके competency यानि कि क्षमता अब जैसे कि आपकी session के लिए में लगातार बिना break के 60 minutes से बोल रही हूँ ठीक है तो ये एक शमता होना भी जरूरी है एक अच्छी teaching के लिए क्या के चीज़े जरूरी है diagnosis पहले तो देखो diagnose करना है आपको समझना है ठीक है students की क्या आप किसी जगा पर जा रहे हो आपके teacher पहले दिन आपको नहीं पढ़ाते वो क्या करते हैं पहले दिन सिर्फ ध्यान रखेंगे introduction लेंगे इससे वो सिर्फ introduction लेकर आपका नाम जानकर कुछ बड़े चीज अचीव नहीं करते वो एक्चल में students को पहले दिन observe करते हैं किस level के बच्चे है कितनी इनमें understanding है किस चीज में इनको interest है तो वो diagnosis होता है diagnose होने के बाद पहले दिन diagnosis के बाद दूसरे दिन से फिर level जो है teaching का उस according feature decide करते हैं कि क्या पढ़ाना है कैसे पढ़ाना है अच्छे से guide कर सकते है and feedback बहुत important part है कहीं पर भी teaching learning हो या general बातचीत की अगर हम यहाँ पर बात करें तो feedback बहुत ज़रूरी होता है methods of teaching में already हमने discuss कर लिया है online, offline methods teacher center, learner center देखो online method offline में आता है lecture method, discussion method यह सब चीजे ठीक है online में हमने स्वयम स्वयम प्रभा MOOC देख लिया था lecture methods होते है discussion में जहां पर बच्चों को कटे-कटे बिठाया है बिठा करके कोई भी topic दे दिया जाता है discussion के लिए demonstration में उनको demo करके practical करके चीजे बिताई जाती है question answer method में भी discussion की तरह ही होता है question answers कूछे जाते है bus session में difficult level के questions होते है उनको कुछ time limit दी जाती है कि इसमें आपको answers देने है brainstorming session में भी एक topic ऐसा दिया जाएगा जिसके बारे में बच्चों को कुछ भी knowledge नहीं होता है उनको कहा जाएगा कि खुद से knowledge गेन करने की कोशिश करो प्रोजेक्ट तो आपको पता ही है school college में बहुत से projects दिये जाते थे जो कि बच्चों को अपने end पर complete करने होते थे next है blended learning जिसको मिशृत शिक्षन का जाता है classroom learning और online learning दोनों को मिला करके इसमें साथ रखा जाते जैसे classroom में teacher पढ़ा रही है लेकिन साथ मनों ने laptop या बड़ी screen रखी है जिसमें वो digitally भी आपको पढ़ा रही है यह होता है मिशृत blended learning flipped learning होता है lecture and homework activities ठीक है lecture आप लोगों को इस तरीके से दिया जाएगा traditional में ही क्या होता था पहले lecture दिये जाते थे और homework दिया जाता था उसके बद flipped learning में lecture आप लोगों को laptop, computers की मदद से पढ़ाय जा रहे है और classroom activities के लिए आपको school में बुलाया जा रहा है यह होता है flipped या निकिसको उल्टा कर दिया अब आथा है सबसे important topic teaching aptitude का that is evaluation system मुल्यांकन अब आप लोगों के जो final exams होते हैं क्या है आप लोगों ने पूरा साल क्या किया उसका मुल्यांकन करने के लिए लिए जाते है evaluation is the process of gathering and interpreting evidence on changing the behavior of the students as the progress through school definitions पर नहीं जाते हैं direct आपको बदाते हैं evaluate करने इतना जरूरी होता है अब पूरे साल अगर आपने क्या किया क्या समझा उसके लिए evaluation जरूरी होता है ठीक है formative evaluation and summative evaluation formative होता है जो कि class के दौरान ही किया जाता है ठीक है class में आपने क्या पढ़ा मैंने आपको class में क्या पढ़ा जैसे अभी class के बीश-वीश में मैंने आपको homework questions दे दिये तो वो क्या है वो formative evaluation हम कर रहे है ठीक है यह class के end में भी आपको कुछ questions दूँगी वो formative evaluation होगा कि आप class में कितने active हो summative summary से याद रखो summary कब होती है किसी भी चीज़ की बिलकुल last में आपके final exam, आपके semester exam यह आपके summative evaluation के बाद होते है उसके बाद आजाता है norm reference and criterion reference इसके लिए best example यही है norm reference में देखो क्या हुआ एक student की performance को बाकी की students के साथ compare किया जा रहा है अगर एक student की height को बाकी के साथ compare किया जा रहा है जहांपर भी बात की जाएगी कि class में जितने भी बच्चे है सबकी performance को teachers ने compare किया जैसे class में generally होता है first, second, third, fourth जो बच्चे आते हैं वो इसी basis में तो आते है कि पहला जो आ गया उसके साथ बाकियों को compare करते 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 rank students को दिया जाएगा यह होता है norm reference test criterion reference में criteria set कर दिया जाता है जैसे UGC net set में criteria है कि जिनके भी विच्चों के 40% score होगा minimum वो qualify किये जाएगे तो यह क्या है हमने criteria रख दिया जैसे इस example में दिया है जिस लड़की की height 5 feet से जादा होगी सिरफ उसी को sports quota मिलेगा otherwise नहीं मिलेगा तो यह criteria हमने निर्धारित यहाँ पर कर दिया ठीक है formative, summative और यह exam में सबसे जादा पूछा जाता है इसके बाद qualitative और quantitative techniques भी होती है जो कि बहुत ही जादा important है equation यह अपर exam में आया है बहुत बारा है formative evaluation tends to accelerate the pace of learning बिल्कुल सही है formative से में पता चलता है एक समय के साथ कि शायद हो सकता है मेरे ही बढ़ाने के तरीके में कुछ changes करने की हमें जरूरत है तो वो उसको change कर सकते हैं इसलिए learning का जो pace है गती जो है उसको accelerate करने में बढ़ाने में मदद करता है as against summative evaluation formative evaluation is highly reliable बढ़ाने में बिल्कुल सही बाग लिए ओके सो direct और indirect learning के कुछ process होते है जो की exam में पूछे चाते है इसके लावा students एक topic अभी रहा गया है जिसका नाम है micro teaching आप मुझे comment करके बताईए कि micro teaching क्या होता है इसमें से short questions आते हैं सिरफ definition बताईए अभी आज इस वीडियो के immediately बात मैं एक shorts upload करने वाली हूँ जिसमें micro teaching के concept में आपके साथ share कर दो हूँ ठीक है direct और indirect learning process देखो अभी जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ ये एक proper classroom setup है आप भी बैटे हूँ, मैं भी बैटी हूँ आपको बढ़ा तीन बजे class होती है तो पढ़ना है तो ये direct learning का process है indirectly आप learning कैसे कर सकते हो कोई बच्चे games के थूँ सीखते हैं कोई बच्चे जो वीडियो देखते हैं आपने social media पर वहाँ से भी कई लोग कितना कुछ सीख जाते है है ना तो वो दो तरीके की learning होती है पहला है reception gaining attention by making some abrupt changes in stimulus and stimuli important पर ही focus करेंगे reinforcement बहुत बार आता है exam में reinforcement होता है students को जब भी feedback दिया जाता है compulsory होता है classroom में की feedback देना ही देना है that is called reinforcement retrieval and reinforcement additional performance by learners and it entails feedback also additional extra information students ने दे दी है students को दे दी गई and साथ में उसको feedback भी दिया गया journalism means more practice of varied problems so as to increase the retention journalism का यही मतलब होता है किसे भी problem से बाहर निकलने के लिए जितना साथ आप practice करोगे उतना बाहर निकल सकते जैसे कई बच्चे हमें बोलते है कि three hours तक हम लगातार नहीं बैठ सकते exam में कैसे बैठेंगे तो जितना practice करोगे अब भी देखो one month है आज यह वीडियो में record करी हूँ 6 November को 6 December से exam है ठीके तो आप one month तक three hours तक लगातार paper solve करने की practice कीजिए बैठने की practice कीजिए easily आप अचीव कर सकते हो ठीके retrieval to working memory stimulating recall of prior knowledge यह मैं आपको बताया था retrieval का मतलब ही होता है कभी भी prior knowledge को कुराने knowledge को कैसे नई जगा पर इस्तेमाल करके हम नए ideas को generate कर सकते हैं तो यह है direct and direct learning process so I hope students आपको यह session बहुत पसंद आया है यह session आपके लिए बहुत ही ज़ादा important है बहुत ही ज़ादा helpful है so आज हमने total 15 topics को cover किया है यह 15 topics में भी अगर आपको अभी भी कोई doubt रहा गया है यह आपको लगता है कि revision से पहले आपको और कहीं deep में जाने की ज़रूरत है सिरफ topic का नाम comment कर दीजे उस पर detailed video जो है उसका link में separately आपको दे दूँगी and अगर यह video पसंद आई है तो please comment करके मुझे motivate करने के लिए ही एक बार reply ज़रूर कीजेगा and next unit कौन सी चाहिए वो भी बिताईए and video को like ज़रूर करके 10 में से आप मुझे कितना score करोगे जैसे हमने evaluation की बात की वैसे 10 में से आप मुझे कितना evaluate करोगे ये भी मुझे ज़रूर बताना so thank you so much for watching this video and I wish you all the very best